हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप लोग एकदम मस्त हो गए। मैं हूं तान्या मुंजाल और बेटा आज हम चैप्टर करने वाले ना, वो most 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 important chapter है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ से आपके बहुत सारे बड़े बड़े भयंकर भयंकर क्वेश्चन बनते हैं। तो भाई इस चैप्टर का जो नेम है वो आप देख ही पा रहे हो, वो क्या है आपका banking चैप्टर है। तो फटाफट से कोशिश करते हैं कि जल्दी जल्दी इस चैप्टर को खत्म कर दे और एक क्विक रिवीजन कर ले। तो आप देखेंगे भाई सबसे पहले हम पढ़ेंगे commercial bank क्या होता है, और यहाँ से जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो है आपका क्रेडिट क्रिएशन प्रोसेस। मान के चलो बेटा ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट हम central bank of India यानी आरबीआई के बारे में पढ़ने वाले और functions ऑफ central bank, ये भी most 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 important question है। कई बार एक फंक्शन उठा के दे देते हैं, तीन या चार नंबर का पूछ लेते हैं, एक्सप्लेन करो इस फंक्शन को, तो आपको सारे के सारे फंक्शन आना जरूरी है। उसके बाद आगे है how central bank controls money supply in the market. कैसे central bank मनी की सप्लाई को कंट्रोल करता है मार्केट में। इसके कुछ इंस्ट्रूमेंट्स हैं आपके, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, जिसके अंदर आपके CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate, सारे टॉपिक्स को हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। Most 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 important question है ये भी आपके बोर्ड्स के एग्जाम के लिए बेटा, ठीक है जी। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम फटाफट से शुरुआत करते हैं चैप्टर की। तो फर्स्ट टॉपिक है आपका commercial bank क्या होता है। commercial bank का मतलब है हमारे देश के जो banks हैं, SBI, PNB bank, HDFC bank, ये जितने भी banks हैं उसको हम कहते हैं commercial bank. ये क्या है, these are the financial institution, ये हमारे देश के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है जो बेसिकली दो फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। और वो कौन से दो फंक्शन है? पहला एक्सेप्टिंग डिपॉजिट और दूसरा एडवांसिंग लोन। एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स का मतलब ये है कि अगर हम bank में जाके अपना पैसा जमा कराना चाहते हैं तो हम अपना पैसा bank में जाके डिपॉजिट करा सकते हैं और उसके बदले में हमें क्या मिलेगा बेटा, इंटरेस्ट मिलेगा, ब्याज मिलेगा। क्लियर है? अब तीन टाइप की डिपॉजिट्स होती है, हम bank में तीन टाइप की डिपॉजिट्स कर सकते हैं। एक होती है आपकी डिमांड डिपॉजिट, एक होती है आपकी डिमांड डिपॉजिट, दूसरी होती है आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट, फिक्स्ड डिपॉजिट, और तीसरी जो होती है वो होती है आपकी बेटा सेविंग्स डिपॉजिट, सेविंग डिपॉजिट। उम्मीद है आपने तीनों के तीनों नाम सुने होंगे। फिक्स्ड डिपॉजिट को आप टर्म डिपॉजिट भी बोल देते हो। देखो भाई, डिमांड डिपॉजिट का मतलब है कि आप अपना पैसा जो bank में जमा करा रहे हो ना, आप उसको कभी भी डिमांड कर सकते हो कि भाई मेरा पैसा है, मैं I can demand my money any time. मैं कितना मर्जी पैसा bank में डाल सकती हूँ और कितना मर्जी मैं पैसा bank से निकाल सकती हूँ at any time. I can demand my money any time. इसको हम क्या कहते हैं, डिमांड डिपॉजिट। कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बहुत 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 ही कम मिलता है, बहुत ज्यादा कम। इसी को हम करंट डिपॉजिट भी कहते हैं, करंट अकाउंट भी बोलते हैं। बड़े बड़े बिजनेसमैन इसमें डालते हैं क्योंकि उनको एक ही दिन में पता नहीं कितना पैसा डालना होता है और कितना पैसा निकालना होता है। करोड़ों की इन्वेस्टमेंट करते हैं, करोड़ों का डालते हैं, करोड़ों पे उनको निकालने पड़ जाते हैं।
क्लियर है? आगे देखो, फिक्स डिपॉजिट क्या होते हैं? फिक्स डिपॉजिट होता है आप फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के लिए क्या करते हो, अपने bank में पैसा जमा कराते हो, सिर्फ दो ही ट्रांजैक्शंस कर पाते हो। एक बार जब आप पैसा जमा कराते हो और अगर मान लो पांच साल के लिए डिपॉजिट किया तो पांच साल के बाद अपना पैसा निकाल पाओगे। यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो काफी अच्छा होता है, काफी हाई होता है। क्लियर है? सेविंग डिपॉजिट क्या होता है, यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन है वो यहाँ से आप कम करते हो लेकिन यहाँ से आप ज्यादा कर पाते हो, मतलब रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, मतलब एक दिन में आप इतना ही पैसा विड्रॉ कर सकते हो, ये ऐसा होता है। आप एटीएम से जब पैसा निकालते हो तो एक रिस्ट्रिक्शन होती है ना कि एक दिन में आप इतना ही पैसा विड्रॉ कर सकते हो, इससे ज्यादा एक दिन में आप पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते। ये होता है आपका सेविंग डिपॉजिट। फिक्स डिपॉजिट से इंटरेस्ट रेट क्या मिलता है, लो मिलता है। फिक्स डिपॉजिट में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रेट मिलता है आपको। क्लियर है? मोटा मोटा आपको समझाने की कोशिश कर रही थी कि अब तीन टाइप की डिपॉजिट होती है, आप अपना पैसा bank में जाके डिपॉजिट कर सकते हो और उसके बदले में आपको क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। क्लियर है? नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका एडवांसिंग लोन। अगर आपको bank से पैसा की जरूरत है तो आप उनसे लोन भी ले सकते हो। अब लोन ले रहे हो तो क्या देना पड़ेगा भाई, ब्याज देना पड़ेगा, प्लस आपको कोलेटरल रखनी पड़ती है उसकी सिक्योरिटी को। क्या करना पड़ता है, कोलेटरल करनी पड़ती है, गिरवी भी रखनी पड़ती है अपनी कोई ना कोई सिक्योरिटी को। नेक्स्ट देखो बेटा, आगे जो आपका क्वेश्चन है ना, इसको आप कर लो, महा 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर एग्जाम आ सकता है आपके बोर्ड्स के एग्जाम में। देखो भाई, money creation by commercial bank, जिसको हम credit creation, money creation, money multiplier या फिर क्रेडिट मल्टीप्लायर भी बोल देते हैं। कहने का मतलब क्या समझो, हम अपना पैसा bank में जमा कराते हैं, मान लो ये bank है, मान लो ये bank है, commercial bank है, हम गए bank के पास, मैंने bank में हजार पे क्या करे, डिपॉजिट करे, लेकिन जो डिपॉजिट करी वो मैंने डिमांड डिपॉजिट्स की फॉर्म में करी। डिमांड डिपॉजिट का मतलब क्या है कि मैं अपना पैसा bank से कभी भी विड्रॉ कर सकती हूँ। मैं bank के पास गई, मैंने bank में पैसा जमा करा दिया एक हजार रुपए डिमांड डिपॉजिट्स की फॉर्म। अब bank के पास कितने रुपए आ गए, एक हजार रुपए हो गए। एक हजार का वो यूज क्या करते हैं, आगे लोन देता है। ये एक हजार को वो क्या करता है, आगे लोन की फॉर्म में दे देता है, लेकिन वो पूरा का पूरा एक हजार लोन की फॉर्म में नहीं देता। वो क्या करता है, कुछ रिजर्व रखता है, कुछ रिजर्व रखता है और बाकी का पोर्शन लोगों को लोन की फॉर्म में दे देता है। ये होता है आपका मनी मल्टीप्लायर। धीरे धीरे इसका प्रोसेस समझेंगे इस टेबल से। ये कहानी आपको समझाने की कोशिश करिए कि मान लो पहला पीरियड ये है कि आप bank में गए, हजार पे आपने क्या किया बेटा, bank में डिपॉजिट करे। bank वाले क्या करेंगे, कुछ प्रतिशत रिजर्व रख देंगे। मान लो आरबीआई ने पीछे से फिक्स कर दिया टेन प्रतिशत, यानी आपने हजार का टेन परसेंट यानी सौ रुपए रिजर्व रख लिया और नौ सौ रुपए आगे आम जनता को लोन की फॉर्म में दे देते हैं। लेकिन याद रखना, लेकिन याद रखना, ये जो लोन है ना बेटा, वो कभी भी कैश की फॉर्म में नहीं होता, किसी को कैश की फॉर्म में हाथ में नहीं पकड़ाया जाता, वो उसके अकाउंट में डाला जाता है, यानी डिमांड डिपॉजिट्स की फॉर्म में वो लोन को क्रिएट करते हैं, यानी उसके bank अकाउंट में डालते हैं वो पैसे। जिस पर्सन को वो लोन दे रहे हैं ना, वो कैश में लोन नहीं दे रहे, वो क्या करते हैं, वो लोन अमाउंट डिमांड डिपॉजिट्स की फॉर्म में डालते हैं, ना कि कैश की फॉर्म में नहीं डालते। अब वो डिमांड डिपॉजिट्स की फॉर्म में आ रहा है, यानी उसके bank अकाउंट में हो रहा है, bank अकाउंट में आ रहा है, यानी घूम फिर के वो bank के पास ही आ गया पैसा। जब bank के पास पैसा आ गया तो bank के पास फिर से नौ सौ रुपए आ गए। bank क्या करेगा, उसका दस प्रतिशत क्या कर लिया उसने, रिजर्व रख लिया।
नौ सौ का दस प्रतिशत आ गया लगभग आपका नब्बे रुपए, बाकी का पोर्शन वो क्या कर देगा, लोन की फॉर्म में लोगों को दे देगा। फिर से ये जो अमाउंट है वो क्या करेगा, अब लोन की फॉर्म में दिया, किसी को कैश में नहीं दिया, किसमें दिया, वो जो लोन का अमाउंट है वो किसमें दिया उसने, वो उन्होंने डिमांड डिपॉजिट की फॉर्म में दिया, यानी उसके bank अकाउंट में डाला। bank अकाउंट किसके पास था, bank के पास था, तो घूम फिर के ये पैसा फिर से bank के पास आ गया। अब bank क्या करेगा, इस पैसे को फिर से, इस पैसे को फिर से इतना क्या रख लेगा, रिजर्व रख लेगा, दस प्रतिशत रिजर्व रख लेगा, बाकी का लगभग इतना पैसा वो क्या कर देगा, लोन की फॉर्म में दे देगा। अब भाई मैम बात आ रही है कि मैम ये प्रोसेस कब तक चलेगा, मैम ये प्रोसेस कब तक चलेगा, ये प्रोसेस कब तक चलेगा, तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, total demand deposit equal to one by में मिनिमम रिजर्व इनटू में इनिशियल डिपॉजिट, इनिशियल डिपॉजिट। अब देखो हमने पता है मिनिमम रिजर्व कितना था, दस प्रतिशत, दस प्रतिशत है तो ये हंड्रेड आ गया, टेन ऊपर हंड्रेड। इनिशियल डिपॉजिट कितनी है, हजार पे, कितनी है, हजार पे। जीरो से जीरो गया, कितना आ गया, दस हजार पे आ गया, कितना आ गया बेटा, दस हजार पे, यानी एक हजार पे से वो दस गुना पैसा, टेन टाइम्स पैसा जनरेट कर पा रहा है मार्केट में। एक हजार पे किसी ने एक हजार जमा किया तो उससे दस प्रतिशत टेन टाइम्स वो क्या कर पा रहा है, मनी क्रिएट कर पा रहा है मार्केट में। तो दस हजार का टेन परसेंट एक हजार रिजर्व रखेंगे, बाकी का पैसा लोगों को लोन की फॉर्म में दे दिया। आप देख पा रहे हो ऐसे मनी को क्रिएट किया जा रहा है। एक हजार पे से दस हजार पे क्या कर दिया, टोटल डिमांड डिपॉजिट क्रिएट कर दी, टोटल डिमांड डिपॉजिट क्रिएट कर दी, और उसमें से एक हजार पे रिजर्व रख रहे हैं और बाकी का पोर्शन क्या कर रहे हैं, लोन की फॉर्म में दे रहे हैं। अब देखो क्या हुआ, bank में गई, हजार पे जमा किया, दस प्रतिशत रिजर्व रखा, सिर्फ दस प्रतिशत ही क्यों रखा, ये आरबीआई फिक्स करती है पीछे से, और इतना ही क्यों, पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस पे करती है कि उनको लगता है कि लगभग इतना एक टाइम पे एक इंसान इतना ही पैसा विड्रॉ कर रहा है, तो उसके हिसाब से अगर मान लो उसको सौ से ज्यादा रुपए की नीड होगी तो bank के पास इतने लोगों का रिजर्व होता है, वो वहां से निकाल के दे देते हैं, तो bank को ऐसी दिक्कत नहीं आती। तो वही है, हजार रुपए का दस प्रतिशत रिजर्व रखा, बाकी लोन की फॉर्म में दे दिए। लोन कैश में नहीं देते, डिमांड डिपॉजिट की फॉर्म में, यानी उसके खाते में डाला, खाते में डाला तो खाता किसके पास था, bank अकाउंट किसके पास था, bank के पास था, तो घूम फिर के पैसा bank के पास है। bank ने इसका प्रतिशत टेन परसेंट रिजर्व रखा, बाकी पोर्शन लोन की फॉर्म में। फिर से लोन की फॉर्म में कैश में नहीं दिया, किसकी फॉर्म में दिया मैम, रिजर्व तो किस, मैम लोन किसकी फॉर्म में दिया, डिमांड डिपॉजिट, यानी उसके अकाउंट में डाला। अकाउंट किसके पास है मैम, bank के पास है। तो ये प्रोसेस कब तक चलेगा, जब तक वन बाय में एम आर इंटू में, तब तक एक हजार दस हजार टोटल कितना जनरेट कर पा रहे, एक हजार से टेन टाइम, यानी दस टेन टाइम दस गुना पैसा दस हजार पे जनरेट कर पा रहे, एक हजार पे रिजर्व रख लिया और नौ हजार पे क्या रख लिया आपने, लोन की फॉर्म में। और देखो जब आपका डिमांड डिपॉजिट और रिजर्व इक्वल हो गए, मतलब आपकी कैलकुलेशन बिल्कुल सही है, क्लियर है, हो जाएगा। तो यही है बेटा आपका पूरा का पूरा मनी मल्टीप्लायर कि इस एक हजार से कितने मल्टीपल टाइम्स, देख रहे हो टेन टाइम्स पैसा जनरेट कर पा रहे हैं मार्केट में। क्लियर है बेटा? आगे देखो नेक्स्ट है आपका बेटा।
Central bank of India RBI के बारे में हम पढ़ने वाले हैं कि भाई आरबीआई क्या होते हैं। तो आपको पता है आरबीआई क्या है, हमारे देश की नोट छापने की मशीन की, किसके पास होती है? आरबीआई। जो आरबीआई है क्या, आरबीआई सारे बैंकों का बाप है, बाप, father of all the bank. सारे bank को कंट्रोल करता है, कैसे काम करना है कैसे काम नहीं करना, हर एक चीज की गाइडलाइंस कौन देता है? आरबीआई देता है, हमारा रिजर्व bank ऑफ इंडिया देता है, जिसको हम central bank of इंडिया भी कहते हैं। तो वही है, ये अपेक्स बॉडी है, ठीक है, जो कंट्रोल करता है, ऑपरेट करता है, रेगुलेट करता है और डायरेक्ट करता है किसको? सारे के सारे banking सिस्टम्स को। हमारे देश के जितने भी banks हैं उनको कंट्रोल करता है, गाइडलाइन देता है, उनको ऑपरेट करता है, रेगुलेट करता है, रूल रेगुलेशन बनाता है, डायरेक्शन वगैरह प्रोवाइड करता है सारे के सारे banking सिस्टम। अब हम बात करें कुछ फंक्शंस के बारे में, क्या-क्या फंक्शन परफॉर्म करता है central bank यानी RBI. Most important question, most important, यहां से एक पॉइंट आपका जरूर बनेगा, जरूर। पहला function bank of issuing notes, जिसको करेंसी अथॉरिटी फंक्शन या फिर bank ऑफ इशू भी बोल देते हैं। bank ऑफ इशू क्या है? देखो सीधी सी बात है, आरबीआई के पास नोट छापने की मशीन है, ये हमें पता है। जो भी वो नोट छापता है ना, वो नोट छापता है तो देश में पैसा आता है। देश में जो, जो भी नोट छाप रहे हैं ना, उसको यूज किया जाता है एज अ लीगल टेंडर, उसको एक्सेप्ट किया जाता है as a legal tender. Legal tender का मतलब क्या होता है? वो लीगली एक्सेप्टेबल होगा पूरे देश में। तो पॉइंट पढ़ लेते हैं फटाफट से। आरबीआई के पास सोल अथॉरिटी है, एक अके-, अकेली पावर है। क्या किस चीज की पावर है? ऑफ इशूइंग नोट्स। देश में नोट छापने की पावर किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ आरबीआई के पास है। Next point, the currency which is issued by RBI, जो करेंसी आरबीआई इशू करते हैं उसको एक्सेप्ट किया जाता है as a legal tender. Legal tender का मतलब जो नोट आरबीआई छापता है उसको लीगली एक्सेप्ट किया जाएगा पूरे इंडिया में। ऐसा नहीं है दिल्ली में वो नोट चलेगा, साउथ इंडिया में वो नोट नहीं चलेगा, यानी वो जो नोट है वो 2000 का नोट पूरे इंडिया में कहीं पे भी चले जाए वो नोट लीगली एक्सेप्ट होगा। नेक्स्ट, 1 रुपी का नोट और जितने भी कॉइन्स है वो आरबीआई नहीं ज-, वो नहीं छापता, वो क्या, वो कौन छापता है? वो आपका मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस छापता है। देखो सीधी सी बात है, जितने भी नोट्स है वो आरबीआई छापता है, लेकिन 1 रुपए का नोट और जितने भी कॉइन्स है वो कौन छापता है? बेसिकली वो ministry of finance. Next, RBI के पावर, पावर है to control the money supply in the market. Money supply का मतलब मैं पहले भी समझा चुकी हूँ, लोगों के हाथ में कितना पैसा होगा, लोगों के हाथ में कितना पैसा होगा वो आरबीआई के पावर, आरबीआई के पास पावर है। देखो inflation है, महंगाई है, महंगाई में लोगों के पास ऑलरेडी बहुत पैसा है, तो उस केस में वो क्या करता है, नोट की, नोट को कम छापता है ताकि लोगों के पास पैसा कम हो, मनी की सप्लाई मार्केट में कम हो जाए। अब डिफ्लेशन है, मंदी चल रही है, लोगों के पास पैसा नहीं है, तो इस केस में क्या करता है आरबीआई, वो ज्यादा से ज्यादा नोट छापता है। ज्यादा से ज्यादा क्यों नोट छापता है? ताकि नोट छाप के लोगों के पास आए, यानी मनी की सप्लाई मार्केट में बढ़ जाए, वही लिखा हुआ है। inflation महंगाई है तो कम से कम नोट छापेगा ताकि मनी की सप्लाई मार्केट में क्या हो जाए कम, इश्यू करेगा लेस नोट्स को। लेकिन डिफ्लेशन मंदी चल रही है तो वो क्या करेगा, मनी की सप्लाई को बढ़ा देगा। किससे बढ़ाएगा? ज्यादा ज्यादा नोट छाप के। क्लियर है, सिंपल सी बात है। inflation है, महंगाई है, तो उस केस में क्या करेगा, नोट को कम छापेगा ताकि लोगों के हाथ में पैसा कम। मंदी चल रही है, लोगों के पास पैसा नहीं, तो ज्यादा ज्यादा प्रिंट कराएगा, ज्यादा ज्यादा नोट को छपवाएगा, मशीन खोलेगा और फटाफट से नोट, नोट छापेगा ताकि लोगों के पास ज्यादा पैसा है, यानी मनी की सप्लाई मार्केट में बेटा बढ़ जाए। क्लियर है? चलो जी।
नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट पॉइंट है आपका बैंकर्स टू द गवर्नमेंट। देखो बैंकर्स टू द गवर्नमेंट का मतलब है, देखो सीधी सी बात है, अगर हमें कोई भी, अगर मुझे bank से लोन लेना है, डिपॉजिट कराना है, कोई गाइडलाइंस लेनी है, कोई एडवाइस लेना है, तो मैं कहाँ जाऊंगी? bank के पास जाऊंगी, सीधी सी बात है। वैसे ही आरबीआई क्या है, गवर्नमेंट के लिए bank का काम करती है। कैसे काम करती है? वो बैंकर का भी काम करती है, एजेंट का भी काम करती है और फाइनेंशियल एडवाइजर का भी। कैसे बैंकर का काम करती है फटाफट से देख लेते हैं। आरबीआई क्या करती है, गवर्नमेंट के अकाउंट को मेंटेन करती है। गवर्नमेंट के अकाउंट्स को मेंटेन करने का मतलब क्या है, कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा जा रहा है, कहाँ पैसा, कहाँ से पैसा आ रहा है, कहाँ से पैसा जा रहा है, हर एक चीज को रिकॉर्ड करती है, ठीक है। मैनेज करती है सारी की सारी रिसिप्ट्स को और पेमेंट की, गवर्नमेंट कहाँ कहाँ से पैसा ले रही है और कहाँ कहाँ गवर्नमेंट का खर्चा हो रहा है, उन सारी, उन सारी चीजों को वो क्या करती है, मैनेज करती है। Next, give loans and advances to the government. अगर गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत है तो उनको लोन भी देती है, अगर गवर्नमेंट के पास पैसा है तो उसका पैसा भी क्या करती है, डिपॉजिट कराती है। वही वाली बात है, अगर गवर्नमेंट को पैसे की जरूरत है तो लोन्स और एडवांसेस की फॉर्म में उनको लोन भी देती है। अगर गवर्नमेंट के पास पैसा ज्यादा है तो गवर्नमेंट अपना पैसा आरबीआई के पास जमा भी करा सकती है, डिपॉजिट्स को भी उनकी क्या करती है, एक्सेप्ट करती है। नेक्स्ट, एज अ एजेंट क्या रोल परफॉर्म करते हैं आरबीआई, बाइज और sell the securities on the behalf of government. Government के बिहाफ पे सिक्योरिटीज को खरीदता भी है और बेचता भी है। ये आरबीआई क्या करता है, as a agent role play करता है, मीडिएटर रोल प्ले करता है, मिडल मैन का रोल प्ले करता है। नेक्स्ट, एज अ एडवाइजर क्या होता है, किसी को एडवाइस करना। गवर्नमेंट को क्या करता है, वो एडवाइस भी करता है बहुत सारे मॉनेटरी मैटर्स पे कि उनको कहाँ पैसा लगाना चाहिए, कहाँ पैसा नहीं लगाना चाहिए, कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, किस पर्पस के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर गवर्नमेंट को कोई भी एडवाइस लेने की जरूरत है तो आरबीआई के पास जाके उससे एडवाइस ले सकते हैं, क्योंकि जो आरबीआई में एक आरबीआई क्या है, एक बिल्डिंग है, उसके अंदर जो लोग बैठे हैं वो पढ़े लिखे सरकारी बंदे बैठे हैं, अगर उनको एडवाइस की जरूरत है वो आरबीआई के पास जाके उनसे एडवाइस ले सकते हैं, ठीक है। तो ये central bank यानी आरबीआई एडवाइस, एडवाइस किससे लेता है, central bank advise the government. Central bank क्या करता है, गवर्नमेंट को एडवाइस करता है बहुत सारे मॉनेटरी मैटर्स पे। तो वही वाली बात कर रही है कि गवर्नमेंट बेसिकली central bank से एडवाइस लेता है अगर उसको कोई भी एडवाइस लेने की जरूरत है तो, ठीक है जी। नेक्स्ट एक टर्म आप पढ़ोगे, deficit financing through borrowings from RBI. Deficit financing का मतलब होता है पैसे की कमी हो जाना, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, deficit financing, borrowing from RBI. अगर गवर्नमेंट के पास पैसे की तंगी होगी, गवर्नमेंट के पास पैसे की तंगी होगी यानी गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं है तो वो कहाँ जाएगी, आखिरी सहारा कौन है गवर्नमेंट का, आरबीआई। तो आरबीआई को कहेगी चल भाई नोट छाप, नोट छाप के वो आरबीआई से क्या कर लेगी, उधार ले लेगी, बोरो कर लेगी पैसा, ठीक है जी। अब गवर्नमेंट ने बोरो कर लिया पैसा तो वो कहाँ लगाएगी, देश पे लगाएगी, देश की ग्रोथ करेगी, देश पे डेवलपमेंट करेगी, उस कामों में वो पैसे को लगाएगी। Deficit financing through borrowing from RBI एक नंबर की डेफिनेशन बन जाती है। डेफिसिट फाइनेंसिंग का मतलब है अगर गवर्नमेंट के पास पैसे की तंगी होगी, फाइनेंस की कमी है, तो उस सिचुएशन में वो आरबीआई से क्या करती है, बोरो करती है पैसा। नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट पॉइंट आपका bankers bank and supervisory role. फटाफट से देखो, जो बेसिकली बैंकर्स bank का मतलब क्या है, सारे बैंकों का बाप है। जो आरबीआई है ना, वो सारे के सारे बैंकों का बाप है और वो क्या करता है, सारे के सारे बैंकों को सुपरवाइज करता है, देखता है। विजन वाइज का मतलब क्या है यहाँ पे, विजन, देखता है, देख रेख करता है, वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, सारे लीगल नोटिस फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, रूल्स रेगुलेशन फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, जो repo rate, reverse repo rate और जितने भी वो सारे के सारे रेट्स हैं, सीआरआर, एसएलआर, हर एक चीज को वो लीगली वो क्या करते हैं, फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, अपनी मर्जी से कोई छेड़छाड़ तो नहीं कर रहे, लीगली तरीके से काम कर रहे, हर एक चीज को आरबीआई क्या करता है, चेक करता है, देख रेख करता है ना, मॉनिटर करता है, रूल्स रेगुलेशन हो रहा है, ऑपरेट, रेगुलेशन, डायरेक्शन देखना, सारे के सारे बैंकों को वो क्या करता है, मॉनिटर करता है, देख रेख करता है, सुपरवाइज करता है, ठीक है। इसलिए वो सारे के सारे बैंकों का क्या है, बाप है। Next, lender of last resort. Lender of last resort का मतलब है कि आरबीआई जो है ना, सारे के सारे बैंकों की आखिरी उम्मीद है। अगर मान लो लेट्स से ये एक bank है, मान लो ये एक bank है, बहुत ज्यादा लॉसेज में चली गई ये bank, bank के पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपने कस्टमर्स को पे कर पाए, तो उस सिचुएशन में आरबीआई क्या है, आखिरी उम्मीद है उस bank के लिए, उसका सहारा है। वो कहाँ जाएगी, अपनी, अपनी जो ये प्रॉब्लम को लेके वो कहाँ जाएगी, आरबीआई के पास जाएगी। आरबीआई उसकी समस्या का सॉल्यूशन निकालेगा, उसको पैसा उधार देगा ताकि वो bank आगे अपने कस्टमर्स को क्या दे सके, लोन की फॉर्म में वो पैसा दे सके। तो वही है लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट का मतलब है आखिरी सहारा, आखिरी उम्मीद है बैंकों के लिए। आरबीआई आखिरी सहारा है, क्योंकि अगर bank कभी भी लॉसेज में चले गए या कोई भी क्राइसिस से जूझ रहे हैं तो वो किसके पास जाएंगे, आरबीआई के पास जाएंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट है आपका क्लियरिंग हाउस फंक्शन, बड़े ध्यान समझना। क्लियरिंग हाउस फंक्शन, मान लो ये दो banks हैं, ठीक है, ये दो banks हैं, ये मान लो एचडीएफसी bank है, ये आपका पीएनबी bank है, एग्जांपल ले रही हूँ, ठीक है, दो banks हैं। अब मान लो एचडीएफसी bank ने पीएनबी को दस हजार रुपए देने थे और पीएनबी bank ने एचडीएफसी को मान लो पंद्रह हजार रुपए देने थे, ठीक है। अब दोनों banks किसके अंडर आ रहे हैं, आरबीआई के अंडर आते हैं, ये हमें पता है। दोनों banks किसके अंडर आते हैं, आरबीआई के अंडर आते हैं। तो अब क्या किया, अब क्या किया जाएगा, एचडीएफसी को दस हजार देने, पीएनबी को पंद्रह हजार देने, तो अब क्या करेंगे, पांच हजार सीधा दे देगा पीएनबी किसको, एचडीएफसी को। क्यों? क्योंकि दोनों bank जब आई आरबीआई के अंडर आ रहे हैं तो पांच हजार देके वो खातों को क्या कर देंगे, क्लियर कर देंगे, क्लियर हो जाएगा अकाउंट्स, ठीक है। तो वही है क्लियरिंग हाउस फंक्शन का मतलब है बेसिकली अकाउंट्स को क्लियर करना, यही है। ये दस हजार देने, इसको पंद्रह हजार देने, तो ये अपने आप में वो लेन देन करके वो सीधा इसको क्या दे देगा, पांच हजार पे दे देगा, बात खत्म। क्योंकि दोनों के दोनों banks किसके अंडर आ रहे हैं, आरबीआई के अंडर आ रहे हैं। ओके जी, लो जी, नेक्स्ट आपका control of credit. Control of credit का मतलब है, क्रेडिट का मतलब लोन। आरबीआई क्या करता है, लोन की सप्लाई को यानी मनी की सप्लाई को भी कंट्रोल करता है कि देश में मनी की सप्लाई को बढ़ाना है कि कम करना है, inflation में बढ़ाए कि कम करे, डिफ्लेशन में बढ़ाए कि कम करे, इसको भी वो क्या करता है, कंट्रोल करता है। क्यों करता है? ताकि देश में क्या आए, स्टेबिलिटी आए। स्टेबिलिटी का मतलब स्थिरता, ना ही देश में inflation की प्रॉब्लम हो, ना ही देश में डिफ्लेशन की प्रॉब्लम हो। देश में स्टेबिलिटी लाने के लिए क्रेडिट की सप्लाई को वो क्या करता है, कंट्रोल करता है। और कैसे करता है उसके लिए हम आगे का टॉपिक पढ़ेंगे।
ठीक है जी। अब टॉपिक देखो, how does central bank control money supply in the market, कैसे central bank मनी की सप्लाई को कंट्रोल करता है मार्केट में। तो फटाफट से देखो, इसके अंदर दो मेजर इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, एक आता है आपका क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट और एक आता है आपका क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट में आप क्या क्या पढ़ने वाले हो, आप पढ़ने वाले हो CRR, SLR, LRR, repo rate, bank rate, reverse repo rate, open market operation. ठीक है जी। आगे देखो, क्वालिटेटिव मेजर्स में आप तीन पढ़ोगे, margin requirement, rationing of credit और मॉरल सुएजन। एक एक को अच्छे समझते हैं। देखो भाई, पहला है आपका CRR, that is cash reserve ratio. अगर बेटा एक चीज मैं आपको बता दूं, अगर आप देख पा रहे हो ये वाले टॉपिक पे हमने रिजर्व रखा था, जितना भी, जितनी भी टोटल डिमांड डिपॉजिट हो रही है उसका 10% क्या रखना पड़ता है, रिजर्व रखना पड़ता है। मान लो अगर मैं ये वाला भी ले लूं, हमें पता है ये रिजर्व रखा 100 रुपए, bank ने अपने पास रिजर्व रखा, क्यों रखा कि अगर वो बंदा जिसने पैसा जमा किया है वो अपना पैसा वापस लेने आए तो bank के पास इतना रिजर्व हो कि उसका पैसा दे सके। ऐसे तो bank की इज्जत खराब हो जाएगी ना, बेइज्जती हो जाएगी bank की कि भाई bank के पास पैसा ही नहीं है कि वो अपना पैसा लेना है, bank कहता है मेरे पास पैसा नहीं है देने के लिए, तो ये सिचुएशन ना आए, इसलिए bank क्या करता है वो रिजर्व रखता है उसका कुछ प्रतिशत और बाकी क्या कर देता है लोन की फॉर्म में दे देता है। अब ध्यान समझो, ये जो रिजर्व रख रहे हैं ना, इसको एमआरआर और एलआरआर का मतलब होता है minimum reserve ratio, legal reserve ratio. ये जो रिजर्व रख रहे हैं ना, ये रिजर्व दो फॉर्म में हो सकता है, या तो सीआरआर की फॉर्म में या फिर एसएलआर की फॉर्म में। सीआरआर का मतलब होता है ये रिजर्व जो bank है आरबीआई के पास जमा कराता है तो उसको हम कहते हैं सीआरआर। सीआरआर का मतलब है जो वो रिजर्व है bank आरबीआई के पास जमा कराए तो उसको हम क्या कहते हैं सीआरआर। अगर वही रिजर्व bank अपने पास जमा करे, bank खुद के पास जमा करे तो उसको हम कहते हैं एसएलआर। ये होता है बेटा आपका रिजर्व का टॉपिक। तो फटाफट से देख लो भाई, सीआरआर का मतलब है जो भी bank रिजर्व रख रहा है ना, वो रिजर्व किसके पास रख रहा है, आरबीआई के पास जमा करा रहा है वो रिजर्व। क्लियर है? तो फटाफट से देख लो, सीआरआर का मतलब होता है certain percent of total demand deposit. Total demand deposit का कुछ प्रतिशत, हमने 10% की बात करी थी, दस, 10% वो क्या कर रहा है, किसके पास रख रहा है, आरबीआई के पास। वो कुछ भी हो सकता है, 10%, 20%, 5%, वो आरबीआई पीछे से फिक्स करती है, वो banks का कंट्रोल नहीं होता उसके ऊपर। ठीक है, तो टोटल डिमांड डिपॉजिट का कुछ प्रतिशत किसके पास जमा किया जा रहा है, bank किसके पास जमा कर रहा है, आरबीआई के पास जमा कर रहा है, तो उसको आप क्या कह दोगे बेटा, सीआरआर। अब देखो inflation में क्या होगा, डिफ्लेशन में क्या होगा। अभी तक हमने यही बात करी, 1000 पे था जमा किया था, उसका 100 रुपए क्या कर रहा था, रिजर्व रखा था, और 900 रुपए क्या किया था, लोन की फॉर्म में दिया था, ये आपको पता है ना। ये जो 100 रुपए रिजर्व है वो bank ने किसके पास जमा करा दिया, आरबीआई के पास क्या कर दिया बेटा, जमा करा दिया। This is your CRR. अब देखते हैं inflation के केस में और डिफ्लेशन के केस में। inflation का मतलब क्या है, महँगाई है। अब क्या करना है, inflation की प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, inflation की प्रॉब्लम को कंट्रोल करना है और देश में क्या लेके आनी है, स्टेबिलिटी। अब डिफ्लेशन है, वैसे ही डिफ्लेशन की प्रॉब्लम को कंट्रोल करना है और देश में क्या लेके आनी है, स्टेबिलिटी।
अब क्या किया जाए, क्या किया जाए ऐसा कि inflation और डिफ्लेशन की प्रॉब्लम कंट्रोल हो जाए और देश में क्या आ जाए, स्टेबिलिटी आ जाए, स्थिरता हो जाए, ना ही inflation हो ना ही डिफ्लेशन हो। अब inflation का पहले तो मतलब समझो मैम, inflation मतलब महँगाई होना। क्यों महँगाई है? क्योंकि लोग खरीद बहुत रहे हैं। क्यों खरीद रहे हैं मैम? लोगों के पास पैसा बहुत है। तो भाई आरबीआई कहते हैं निकालो यार जेबों से पैसा, बहुत पैसा ले लेके ठूस ठूस के रखा हुआ है इन्होंने, निकालो इनकी जेबों से पैसा। तो अब bank क्या करती है, अब आरबीआई क्या करती है, आरबीआई सीआरआर को बढ़ा देगी। सीआरआर को बढ़ाने का मतलब है आरबीआई जो रिजर्व है उसको बढ़ा देगी, रिजर्व को बढ़ा दिया। आरबीआई कहती है मेरे पास ज्यादा रिजर्व रखो, लोगों को अब लोन की फॉर्म में पैसा कम दो। आरबीआई ने रिजर्व बढ़ा दिया। अब आरबीआई के पास पैसा ज्यादा जमा हो रहा है और लोन की फॉर्म में लोगों के पास पैसा कम जा रहा है, लोन की फॉर्म में लोगों के पास लोन की फॉर्म में पैसा कम जा रहा है, तो मतलब मनी की सप्लाई मार्केट में कम, लोगों के पास पैसा कम, लोगों के पास पैसा कम तो परचेसिंग पावर कम, लोगों की परचेसिंग पावर नहीं है मतलब डिमांड कम। अब किसी भी चीज की डिमांड नहीं है तो मतलब प्राइस कम। अब देखो प्रॉब्लम क्या थी, inflation मतलब प्राइस बढ़ रहा है। अब प्रॉब्लम धीरे धीरे क्या होने लगी, सॉल्व होगी, प्राइस कम, this is stability, this is inflation, this is deflation. ठीक है, स्टेबिलिटी है, प्राइस पहले बहुत ज्यादा, धीरे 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 प्राइस कम होने लगे तो देश में क्या आ गई, inflation प्रॉब्लम कंट्रोल एंड देश में क्या आ गई बेटा, स्टेबिलिटी आ गई। अब देखो डिफ्लेशन, मैम डिफ्लेशन मतलब क्या है, प्राइस कम है। क्यों प्राइस कम है? क्योंकि लोग खरीद नहीं रहे। क्यों नहीं खरीद रहे मैम? लोगों की जेबों में पैसा नहीं। आरबीआई कहते दो यार लोन के फॉर्म में लोगों को पैसा, क्यों पैसा नहीं है, मनी की सप्लाई बढ़ाओ। तो इस केस में आरबीआई क्या करती है, इस केस में आरबीआई क्या करती है, रिजर्व को कम कर देती है। पहले सौ रुपए रख रही थी, अब रिजर्व को कम कर दिया, और ताकि लोन की फॉर्म में लोगों के पास पैसा क्या जाए, ज्यादा जाए। तो वही है, सीआरआर को कम करा, मनी की सप्लाई बढ़ जाएगी, लोगों के पास पैसा ज्यादा तो लोगों की खरीदने की क्षमता ज्यादा, खरीदने की क्षमता ज्यादा तो डिमांड ज्यादा करेंगे, डिमांड ज्यादा है, अब किसी भी चीज की डिमांड ज्यादा है तो धीरे धीरे महँगाई बढ़ेगी। अब वही है, this is your stability, this is your inflation, this is your deflation. धीरे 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 प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो देश में डिफ्लेशन प्रॉब्लम कंट्रोल और देश में क्या आ जाएगी, स्टेबिलिटी आ जाएगी। ना ही inflation अच्छी है ना ही डिफ्लेशन अच्छी है, देश में क्या होनी चाहिए, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, वही है। क्लियर है? अब लिखोगे कैसे पेपर में, मतलब लिखोगे ये पूरे महाग्रंथ को पहले भाषण में एक्सप्लेन करोगे, फिर एक डब्बे में डब्बा बनाओगे, ऐसे फ्लो चार्ट की फॉर्म में एक्सप्लेन करोगे। क्लियर है? नेक्स्ट, एसएलआर क्या होता है? एसएलआर मतलब स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। हमने क्या बात करी थी मैम, हजार पे थे, उसका सौ रुपए क्या रखा था, रिजर्व रखा था, और नौ सौ रुपए क्या कर रही थी, लोन की फॉर्म में दे रही थी, है ना। जो लोन था वो आगे आगे जो भी प्रोसेस था वो मनी क्रिएशन में वो छोड़ दो, बस इतना था। मैम जो ये सौ रुपए रिजर्व रखा है ना, यहाँ पे आरबीआई के पास रिजर्व नहीं रखा, ये जो रिजर्व है वो किसके पास रखा है, bank ने अपने पास रिजर्व रखा, उसको हम क्या कहते हैं, एसएलआर। तो वही है, it refers to certain percentage of total demand deposit that is kept by commercial bank. जो टोटल डिमांड डिपॉजिट का कुछ प्रतिशत commercial bank क्या कर रही है, खुद के पास रख रही है एज अ रिजर्व। अब commercial bank को रिजर्व की फॉर्म में क्या क्या मेंटेन करना पड़ता है तो आपको पता होना चाहिए। एक कैश, गोल्ड और अनअक्यूम्बर्ड सिक्योरिटीज को उसको क्या करना पड़ता है, मेंटेन करके रखना पड़ता है। क्लियर है इतना? अब बात करते हैं inflation और अब बात करते हैं डिफ्लेशन। कहानी क्या थी, हजार का नौ सौ रुपये लोन था और सौ रुपये क्या था, रिजर्व था। अब inflation में क्या करें और डिफ्लेशन में क्या करें ताकि inflation प्रॉब्लम भी खत्म हो जाए और डिफ्लेशन प्रॉब्लम भी खत्म हो जाए और देश में क्या आ जाए, स्टेबिलिटी आ जाए। अब inflation मतलब मैं महँगाई बहुत है, inflation मतलब महँगाई क्यों है, क्योंकि लोगों की डिमांड ज्यादा है। क्यों डिमांड ज्यादा है, प्रॉब्लम क्या है, लोगों के पास पैसा ज्यादा है। आरबीआई कहते हैं निकालो यार जेबों से पैसा, बहुत पैसा लूट लूट के रखा हुआ लोगों ने, निकालो जेबों से पैसा। तो आरबीआई कहते हैं लोगों को लोन ही कम दो ताकि लोगों के पास पैसा कम हो, मनी की सप्लाई कम हो जाए। तो अब आरबीआई क्या करेगी, रिजर्व को बढ़ा देगी। वो कहेगी कि bank अपने पास ज्यादा रिजर्व रखे और लोगों को लोन की फॉर्म में कम दे। रिजर्व ज्यादा रखा, मनी की सप्लाई कम, जब लोगों के पास पैसा कम आ रहा है तो खरीदने की क्षमता कम, खरीदने की क्षमता कम तो डिमांड कम, डिमांड कम तो किस, किसी भी चीज की डिमांड नहीं है तो प्राइस क्या हो जाएगा, धीरे धीरे कम। जैसे ही प्राइस कम हो जाएगा, this is stability, this is inflation, धीरे धीरे प्राइस कम हो जाएगा तो inflation प्रॉब्लम कंट्रोल और देश में क्या आ जाएगी, स्टेबिलिटी आ जाएगी। नेक्स्ट डिफ्लेशन में देखो, डिफ्लेशन का मतलब क्या है, डिफ्लेशन मतलब मंदी चल रही है। मंदी क्यों चल रही है, लोगों को खरीद नहीं रहे। क्यों नहीं खरीदे, लोगों के पास पैसा नहीं है। प्रॉब्लम क्या है, पैसा नहीं है। आरबीआई कहते हैं दो यार लोगों को पैसा। अब क्या करेगी आरबीआई, रिजर्व को क्या कहेगी, कम करो यार, कम करो रिजर्व को। वो कहती है bank को कि भाई तू अपने पास रिजर्व कम रख और लोगों को लोन की फॉर्म में ज्यादा दे। अब लोगों के पास रिजर्व कम रखेगी खुद के पास bank, मनी की सप्लाई मार्केट में बढ़ेगी क्योंकि लोगों के पास लोन की फॉर्म में पैसा ज्यादा जा रहा है। जब मनी की सप्लाई बढ़ेगी तो लोगों की परचेसिंग पावर बढ़ जाएगी, खरीदने की क्षमता बढ़ेगी। जैसे खरीदने की क्षमता बढ़ेगी लोगों की डिमांड बढ़ जाएगी। डिमांड बढ़ने का मतलब क्या है, किसी भी चीज की जब डिमांड ज्यादा होती है तो वो महँगा होगा प्रोडक्ट, प्राइस बढ़ेगा, तो वही वाली बात जिससे डिफ्लेशन प्रॉब्लम कंट्रोल हो जाएगी, देश में क्या आ जाएगी, स्टेबिलिटी आ जाएगी। देखो भाई स्टेबिलिटी, डिफ्लेशन कहाँ थी यहाँ, धीरे धीरे क्या हो रहा है, प्राइस बढ़ रहा है, प्राइस बढ़ रहा है तो देश में deflation problem control and stability in the economy. चलो जी नेक्स्ट लीगल रिजर्व रेशियो, बड़े ध्यान समझना। एलआरआर जितने भी रिजर्व्स है उसको मेंटेन कौन करती है, आरबीआई करती है, ये हमें पता है, है ना। अब ध्यान समझो, जो एलआरआर है ना वो दो चीज हो सकती है, सीआरआर भी हो सकती है और एसएलआर भी हो सकती है, ये हमें बात कर चुकी है, ठीक है। याद रखना एलआरआर कैन बी सीआरआर और LRR can be SLR, but LRR इन दोनों का कॉम्बिनेशन कभी भी नहीं होगी। एलआरआर एक चीज होगी, या वो सीआरआर होगी या वो एसएलआर आएगी, बट इन दोनों का कॉम्बिनेशन कभी भी आपका एलआरआर नहीं होगा, याद रख लेना। LRR can be your CRR और LRR can be your SLR, but the combination of CRR and SLR can not be your LRR. अब सेम है भाई inflation में और डिफ्लेशन में। inflation मतलब मैम महँगाई ज्यादा है, महँगाई क्यों ज्यादा है, लोगों की डिमांड ज्यादा है, प्राइस ज्यादा है, डिमांड ज्यादा है, क्यों डिमांड ज्यादा है, पैसा ज्यादा है। आरबीआई कहते हैं यार रिजर्व की फॉर्म में ज्यादा रखो ताकि लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा कम होए, मनी की सप्लाई मार्केट में कम। जब लोगों के पास पैसा नहीं होगा तो उसकी परचेजिंग पावर कम हो जाएगी, खरीदने की क्षमता कम, खरीदने की क्षमता कम तो लोग खरीदेंगे कम, खरीदेंगे कम तो किसी भी चीज की जब डिमांड नहीं है तो प्राइस कम, प्राइस कम, inflation problem control and stability in the economy. Deflation मतलब मंदी, मंदी मतलब क्या है, लोगों के पास पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो आरबीआई क्या कहती है, रिजर्व की फॉर्म में हम पैसा कम रखो ताकि लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा ज्यादा मिले, लोन की फॉर्म में पैसा ज्यादा मिलेगा तो लोगों के पास पैसा ज्यादा तो मनी की परचेसिंग पावर बढ़ जाएगी, जब खरीदेंगे ज्यादा तो डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड ज्यादा है तो मतलब प्राइस बढ़ जाएगा। किसी भी चीज की जब डिमांड ज्यादा होती है तो प्राइस अपने आप बढ़ जाता है। Deflation problem control and stability in the economy, same process है।
आगे देखो भाई, नेक्स्ट क्या आपका रेपो रेट और bank रेट। बड़े ध्यान समझो इसको, एक एग्जांपल समझते हैं। मान लो ये है आपका आरबीआई, ठीक है, ये है मान लो एसबीआई bank, कोई भी commercial bank ले रही हूँ, और ये हो गए हम जैसे लोग, आम जनता। अगर हमें पैसे की जरूरत है तो हम कहाँ जाएंगे, bank के पास जाएंगे, bank से लोन लेंगे। अब लोन लेंगे तो क्या देंगे, bank को ब्याज देंगे। वैसे ही जब bank को पैसे की जरूरत है तो वो कहाँ जाएगी, आरबीआई के पास जाएगी, bank से क्या लेगी, वो लोन लेगी, और लोन लेगी तो वो क्या पे करेगी, ब्याज पे करेगी, इंटरेस्ट। जो ब्याज है, जो इंटरेस्ट है, उसी को हम कहते हैं रेट। रेट का मतलब है रेपो रेट या फिर bank रेट, एक ही बात है। इसका मतलब है at what rate the commercial bank is taking loan from RBI, उसको हम क्या कहते हैं, रेपो रेट या फिर bank रेट। फर्क है इसमें, हम आगे पढ़ेंगे इनका डिफरेंस भी, बट जो फ्लो है ना वो सेम ही है कि भाई जो commercial bank को जब पैसे की जरूरत है तो आरबीआई से क्या लेगी, लोन लेगी, तो लोन लेगी तो ऑब्वियसली इंटरेस्ट चुकाएगी, यानी at what rate the commercial bank is taking loan from the RBI, इसको हम क्या कहते हैं, रेपो रेट या फिर bank रेट। वही वाली बात हो रही है, at what rate the commercial bank is taking loan from RBI. अब inflation और डिफ्लेशन देख लो भाई, सीधी सी बात है। देखो inflation मतलब मैम महंगाई, क्यों महंगाई है मैम, खरीदने वाले बहुत है ना, क्यों खरीदे मैम, पैसा बहुत है ना, तो आरबीआई कहते हैं निकालो यार जेबों से पैसा, बहुत पैसा ले फिर दे ये लोग, है ना, तो वो कहते हैं लोन के फॉर्म में लोगों को पैसा कम दो, तो आरबीआई क्या कर देगी, इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देगी, रेपो रेट को बढ़ा देगी। क्यों? ताकि अब bank को अब ज्यादा ब्याज चुकाना पड़ जाए आरबीआई का, आरबीआई के पास। अब bank के पास पैसा कम, जब bank के पास पैसा कम तो लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा कम, जब लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा कम तो मनी की सप्लाई कम, मनी की सप्लाई कम, लोगों के पास पैसा नहीं तो लोगों की खरीदने की क्षमता कम, खरीदने की क्षमता कम तो डिमांड कम, किसी चीज की डिमांड नहीं है तो प्राइस कम, फिर यही हो जाएगा inflation प्रॉब्लम कंट्रोल है, देश में क्या आ जाएगी स्टेबिलिटी। तो रेपो रेट को बढ़ा रही है, क्यों बढ़ा रही है कि अब ब्याज उसको ज्यादा चुकाना पड़ रहा है, इसके पास पैसा कम, इसके पास पैसा कम, तो लोन की फॉर्म में पैसा क्या आ रहा है, कम आ रहा है, लोन की फॉर्म में पैसा कम तो वही सेम, ठीक है। अब डिफ्लेशन मैम, डिफ्लेशन मतलब मंदी, मंदी क्यों, वही खरीद नहीं रहे, क्यों नहीं खरीदे, प्रॉब्लम क्या है, पैसा नहीं है। आरबीआई कहते हैं दो यार लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा कम, पैसा दो लोगों को, तो अब क्या कर देगी वो ब्याज को कम कर देगी। जब commercial bank से वो commercial bank आरबीआई से लोन लेगी ना, उस रेट को वो कम कर देगी ताकि commercial bank को इंटरेस्ट की फॉर्म में पैसा कम देना पड़े। अब commercial bank, commercial bank के पास पैसा है, जब इसके पास पैसा है तो लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा ज्यादा मिलेगा, जब लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा ज्यादा मिलेगा यानी मनी की सप्लाई बढ़ जाएगी। जब लोगों के पास पैसा है तो लोगों के हाथ में पैसा होगा, जब उनके पास पैसा है, जेबों में पैसा है तो खरीदेंगे, खरीदेंगे यानी डिमांड करेंगे, डिमांड किसी चीज की ज्यादा तो प्राइस बढ़ेगा, डिफ्लेशन प्रॉब्लम कंट्रोल हो जाएगी, देश में क्या आ जाएगी बेटा, स्टेबिलिटी आ जाएगी। यही है। अब वो क्या कर देगी, रेट को कम कर रही है। क्यों कम कर रही है, ताकि ब्याज को, रेट मतलब कम करने का मतलब है ब्याज कम कर दिया। अब जब रेट कम हो गया, ब्याज कम हो गया, तो अब उसके पास पैसा है ना, अब पैसा है तो लोगों को लोन की फॉर्म में मिलेगा ना पैसा, वो वाली सिचुएशन। ओके, एक बार डिफरेंस पढ़ लेते हैं रेपो रेट और bank रेट का, फटाफट से देखो। सेम ही है रेपो रेट और bank रेट दोनों में क्या रहा है, उसका मतलब ही है at what rate the commercial bank is taking loan from the RBI. Commercial bank क्या कर रही है, आरबीआई से लोन ले रही है, तो किस रेट पे ले रही है उसको हम क्या कहते हैं, रेपो रेट या फिर bank रेट। फर्क है एक चीज का, रेपो रेट और bank रेट में क्या होता है कि दोनों में लोन ले रही है आरबीआई से, लेकिन रेपो रेट में वो कुछ ना कुछ गिरवी रखती है सिक्योरिटी को। आरबीआई के पास commercial bank क्या करता है, आरबीआई के पास कुछ ना कुछ गिरवी रखता है, सिक्योरिटी को कलेक्ट्रल कराता है, लेकिन bank रेट में वो कुछ भी गिरवी नहीं रखता सिक्योरिटी को, ये एक फर्क है। दूसरा, it allows repurchase of securities. अगर मैं बात करूं, यहां देखो रेपो रेट में क्या था, लोन लिया तो कुछ ना कुछ गिरवी रखा। bank रेट में क्या था, लोन लिया कुछ भी गिरवी नहीं रखा, ये होता है bank रेट। दूसरा रेपो रेट में क्या है, अब लोन लिया तो गिरवी रखा, अब जब मैं लोन का अमाउंट और ब्याज का अमाउंट उसको पे कर दूंगा आरबीआई को, अब मैं क्या करूंगा, मेरी सिक्योरिटी जो मैंने गिरवी रखी उसको छुड़वाऊंगा, छुड़वाऊंगा यानी रीपर्चेज ऑफ कोलेटरल सिक्योरिटी, जो सिक्योरिटी मैंने गिरवी रखी है कोलेटरल करी है उसको मैं छुड़वा लूंगा, यानी रीपर्चेज ऑफ कोलेटरल सिक्योरिटी। वो क्या किसमें होता है, रेपो रेट में, क्योंकि रेपो रेट में मैं कुछ गिरवी रख रहा हूं तो गिरवी रख रहा हूं तो छुड़वा पाऊंगा। bank रेट में मैं कुछ गिरवी नहीं रख रहा, गिरवी नहीं रख रहा तो मैं छुड़वाने का कोई पॉइंट ही नहीं आता भाई, वही वाली बात है। तो it does not allow repurchase of security. ये एक शॉर्ट टर्म बोरोइंग है, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए लोन लिया जाता है रेपो रेट में। bank रेट में मीडियम टर्म या फिर लंबे समय के लिए लोन लिया जाता है। देखो लोन ही ले रही है, आरबीआई से ले रही है, वो शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है रेपो रेट, और bank रेट क्या होता है, लंबे समय के लिए क्या लिया जाता है, लोन लिया जाता है। ये इसके तीन डिफरेंस है। रेपो रेट में कुछ ना कुछ गिरवी रखना, रखना पड़ता है, अब गिरवी रखा तो उसको छुड़वाऊंगी और मतलब इंटरेस्ट वगैरह उसका पैसा देने के बाद छुड़ा पाऊंगी, और ये शॉर्ट टर्म बोरोइंग है। यहाँ पे कुछ गिरवी नहीं रखती, गिरवी नहीं रखती तो कुछ छुड़वा नहीं पाऊंगी, और ये क्या है, मीडियम टर्म या फिर लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, ठीक है। अब देखो reverse repo rate, reverse repo rate का मतलब समझो, नाम से पता चल रहा है रेपो रेट का उल्टा, उल्टा रिवर्स हो जाना, उसको हम कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। समझते हैं, ये है मैम आरबीआई, ठीक है, ये है मैम कोई भी commercial bank, मान लो एसबीआई bank है, और ये हो गया हम जैसे लोग, हम जैसे लोग। अगर हमें, हमें हमारे पास पैसा है, लेट्स से हमारे पास पैसा है, तो हम क्या जाएंगे bank के पास अपना पैसा जमा कराएंगे और bank क्या करेगा, हमें ब्याज देगा, यही होता है। सेम जब commercial bank के पास ज्यादा पैसा हो गया तो वो क्या करता है, अपना पैसा डिपॉजिट कर देता है एसबीआई के पास, आरबीआई के पास, सॉरी, अपना पैसा जमा करा देता है आरबीआई के पास। अब जमा कराएगा तो आरबीआई क्या पे करेगा, उसको इंटरेस्ट पे करेगा, ये हमें पता है, है ना। अब वही है, ये इसकी हम डेफिनेशन देखो, at what rate, at what rate the commercial bank is depositing their money to the RBI। किस रेट पे, किस ब्याज पे commercial bank अपना पैसा जमा करा रहे हैं आरबीआई के पास, उसको आप क्या कहते हो, reverse repo rate. Repo rate में लोन ले रही है और रिवर्स रेपो रेट में उसके पास पैसा है, वो अपना पैसा जमा करा रही है आरबीआई के पास। ये दो डिफरेंस है, रेपो रेट में लोन ले रही है और रिवर्स रेपो रेट में पैसा जमा करा रही है।
क्लियर है? ये डेफिनेशन पढ़ लेना एक बार। inflation और डिफ्लेशन का मतलब समझो क्या है यहाँ पे। देखो अब inflation है, inflation प्रॉब्लम को कंट्रोल करना है, देश में स्टेबिलिटी लानी है। डिफ्लेशन है, डिफ्लेशन प्रॉब्लम को कंट्रोल करना है, देश में क्या लेके आनी, स्टेबिलिटी लेनी। inflation मतलब मैम महंगाई, क्यों महंगाई है मैम? लोगों, लोग खरीद बहुत रहे हैं, खरीद क्यों रहे हैं मैम? पैसा बहुत है लोगों के पास। आरबीआई कहते हैं निकालो यार लोगों से पैसा, लोन कम दो लोगों को, लोन कम होगा तो पैसा ही कम है ना अपने पास। तो अब आरबीआई कहते हैं लोगों को लोन कम दो, तो आरबीआई क्या कर देगी, रिवर्स रेपो रेट को बढ़ा रही है। क्यों बढ़ा रही है? आरबीआई, आरबीआई bank को लालच दे रही है, वो इंटरेस्ट रेट बढ़ा रही है। यानी अब जब bank अपना पैसा जमा करा रहा है ना, तो आरबीआई उसको ज्यादा ब्याज दे रही है, मार्केट से ज्यादा इंटरेस्ट दे रही है। मान लो मार्केट में टेन परसेंट इंटरेस्ट है, वो उसको बारह प्रतिशत दे रही है। अब bank सोच रहे हो यार मेरे को तो यहां से ज्यादा, ज्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है, तो वो अपना सारा पैसा क्या करते हैं, ज्यादा ज्यादा पैसा आरबीआई के पास जमा कराती है। क्यों? ताकि लालच है, उसको इंटरेस्ट ज्यादा मिल रहा है इसलिए, इंटरेस्ट ज्यादा मिल रहा है इसलिए। अब वो जब ज्यादा पैसा आरबीआई के पास जमा कराएगी तो एसबीआई के पास, commercial bank के पास पैसा कम। अब पैसा कम तो लोगों के लोन की फॉर्म में पैसा कम, लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा कम, यानी लोगों के पास पैसा कम, मनी की सप्लाई मार्केट में कम। जब खरीदने की क्षमता कम हो जाएगी, खरीदने की क्षमता कम है, डिमांड कम, डिमांड कम, हर एक चीज का प्राइस कम, inflation problem control and stability in the economy. Next देखो डिफ्लेशन। डिफ्लेशन मतलब क्या है मैम? मंदी। क्यों मंदी? खरीद नहीं रहे लोग। क्यों नहीं खरीदे? पैसा नहीं है लोगों के पास। अब आरबीआई कहते हैं लोगों को दो यार पैसा, लोगों को दो यार पैसा। वो क्या कर देगी? ब्याज को कम कर देगी। अब जब commercial bank अपना पैसा जमा करा रहा है ना, उसको वो इंटरेस्ट नहीं मिल रहा जो वो चाहता है। अब वो सोच रहा है यार यहाँ पे तो ब्याज ही नहीं आ रहा, इससे बेटर तो मैं लोगों को लोन की फॉर्म में दे के ज्यादा कमा लूंगा ब्याज। वो कहता है यहां से मुझे ब्याज ज्यादा नहीं आ रहा, इससे बेटर मैं लोगों को लोन दूंगा, वहां से मैं ज्यादा ब्याज कमा लूंगा। bank का मेन ऑब्जेक्टिव ही क्या है? प्रॉफिट कमाना। commercial bank का याद रख लेना मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना। तो अब वो क्या कर दिया उसने, रिवर्स रेपो रेट को कम कर दिया, यानी इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया। तो वही है, जब वो अपना पैसा जमा करा दी तो उसको इंटरेस्ट की फॉर्म में पैसा कम मिल रहा है। तो आर-, अब एसबीआई कहती है, commercial bank कहती है कि भाई इससे बेटर मैं लोगों को लोन दूंगा, यहाँ पे तो मुझे कोई अच्छा इंटरेस्ट नहीं मिल रहा, लोगों को लोन देके ज्यादा कमाऊंगा। तो वो क्या कर रही है, अब पैसा यहाँ कम जमा करा रही है, लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा क्या दे रही है, ज्यादा दे रही है। मनी की सप्लाई मार्केट में बढ़ गई, मनी की सप्लाई बढ़ गई, लोगों के पास पैसा ज्यादा, सेम लोगों के पास पैसा ज्यादा, परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी, लोगों के हाथ में पैसा है तो डिमांड ज्यादा, डिमांड ज्यादा तो प्राइस ज्यादा, प्राइस बढ़ते ही डिफ्लेशन प्रॉब्लम कंट्रोल एंड देश में क्या आ जाएगी, स्टेबिलिटी आ जाएगी। This is your stability, this is your deflation. धीरे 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 प्राइस बढ़ा, देश में प्राइस, प्राइस बढ़ने से क्या होगा, डिफ्लेशन प्रॉब्लम कंट्रोल एंड देश में क्या आ जाएगी बेटा, स्टेबिलिटी आ जाएगी। आगे देखते हैं भाई, open market operation. Open market operation का मतलब समझो, मार्केट का मतलब होता है बाय या फिर सेल। मार्केट का मतलब क्या है बेटा, बाय या फिर सेल। किसका बाय और सेल? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदना या फिर बेचना। अब ओपन क्यों है? क्योंकि इसका कोई पर्टिकुलर लोकेशन नहीं है। ओपन का मतलब है ऑनलाइन ट्रेडिंग करी जाती है, उसको हम कहते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। तो यही है, it refers to sale and purchase of government securities. खरीदना या बेचना किसका? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। कौन खरीदती बेचती है? आरबीआई खरीदती बेचती है। कहाँ पे? इन ओपन मार्केट, क्योंकि इसका कोई पर्टिकुलर लोकेशन नहीं है या ऑनलाइन ट्रेड किया जाता है।
डेफिनेशन समझ आई? अब देखो inflation क्या है, डिफ्लेशन क्या है। inflation मतलब मैम प्राइस ज्यादा है, वही सेम डिमांड ज्यादा है। क्यों डिमांड ज्यादा है? लोगों के पास पैसा ज्यादा है। आरबीआई कहती है लोगों के पास पैसा ज्यादा, निकालो लोगों की जेबों से पैसा, तो वो क्या करती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को बेचती है। बेचने से क्या कर रही है, लोग खरीद रहे हैं, खरीद रहे हैं, खरीद रहे हैं, यानी अब लोग, लोग सिक्योरिटी खरीदे तो लोगों से पैसा आया, लोग खरीद रहे हैं, लोग पैसा दे रहे हैं, तो आरबीआई क्या कर रही है, आम जनता से पैसा निकाल रही है। जब आम जनता के पास पैसा कम यानी मनी की सप्लाई मार्केट में कम, जब लोगों की जेबों में पैसा कम तो लोगों की खरीदने की क्षमता कम, खरीदने की क्षमता कम तो डिमांड कम, डिमांड कम तो प्राइस कम, प्राइस कम यानी inflation प्रॉब्लम कंट्रोल एंड देश में क्या आ गई, स्टेबिलिटी। डिफ्लेशन, मैम डिफ्लेशन मतलब मंदी, मंदी मरना क्या है, डिमांड नहीं कर रहे, क्यों नहीं कर रही, लोगों के पास पैसा नहीं। आरबीआई कहती है लोगों के पास पैसा नहीं है, दो यार लोगों को पैसा, तो वो क्या करती है, उनसे खरीद लेती है, उनसे सिक्योरिटीज को खरीदती है, खरीदती है तो पैसा देती है, देती है तो लोगों के पास पैसा आ गया, आ गया यानी मनी की सप्लाई, आम जनता के पास पैसा ज्यादा तो खरीदने की क्षमता ज्यादा, डिमांड ज्यादा, प्राइस ज्यादा, deflation problem control and stability in the economy, same vice versa. अब देखो मार्जिन रिक्वायरमेंट, मार्जिन रिक्वायरमेंट का मतलब समझो बड़े ध्यान से। देखो भाई ये है मान लो bank, ये है bank, मुझे पैसे की जरूरत थी, मैंने कहा भाई मुझे पैसा चाहिए, bank वाले को बोला, bank कहते ठीक है दे देंगे, आप कोई ना कोई गिरवी रख दो सिक्योरिटी को, हम आपको लोन दे देंगे। तो मैंने क्या किया, 10 लाख की कोई घर के कागज गिरवी रख दिए, मैंने कहा ले भाई 10 लाख के मैंने क्या कर दी, मेरे घर की वैल्यू 10 लाख थी, मैंने अपने घर के कागज गिरवी रख दिए। अब bank ने क्या करा, bank ने मुझे 8 लाख का लोन दे दिया और 2 लाख रुपए क्या रखा, मार्जिन रखा, अपने पास मार्जिन रखा और 8 लाख का मुझे क्या दे दिया, लोन दे दिया। तो मार्जिन रिक्वायरमेंट ये है आपका मार्जिन। मार्जिन रिक्वायरमेंट का मतलब होता है difference between the value of security that has been collateral and the value of loan, value of loan that has been provided by commercial bank. ये होता है आपका मार्जिन। मार्जिन मतलब ये 2 लाख रुपए, 2 लाख बना कैसे, 10 लाख में से 8 लाख माइनस किया तो ही 2 लाख बने, तो वही है difference between the value of security that has been collateral and the difference between the value of loan that has been provided by the bank. Definition हो जाएगी बिल्कुल। अब देखो inflation डिफ्लेशन, inflation में देखो क्या करेंगे, inflation मतलब महँगाई, महँगाई आपको पता ही है, मतलब लोगों के पास पैसा ज्यादा है। मंदी क्यों है कि लोगों के पास पैसा यहाँ पे क्या है, कम है, ये आपको पता है। अब आरबीआई क्या कहती है, लोगों को दो यार पैसा, अब यहाँ पे देगी कम लेगी, यहाँ पे क्या है inflation है, inflation मतलब लोगों के पास ऑलरेडी पैसा ज्यादा है, ऑलरेडी पैसा ज्यादा है, तो आरबीआई क्या कहेगी, लोगों से पैसा निकाल लो यार, लोगों से पैसा निकाल लो यार। तो इस केस में वो क्या कर देगी, मार्जिन को बढ़ा देगी, मार्जिन को 4 लाख रुपए कर दिया और लोगों को लोन की फॉर्म में कितना दिया, 6 लाख रुपए दिया, जिससे क्या होगा, मार्जिन ज्यादा रखा खुद के पास, लोगों को लोन की फॉर्म में पैसा कम दिया, लोन की फॉर्म में पैसा कम तो लोगों की खरीदने की क्षमता कम, खरीदेंगे कम यानी डिमांड नहीं कर रहे, डिमांड किस चीज की कम, प्राइस कम, प्राइस कम, inflation problem control and stability in the economy. ठीक है, डिफ्लेशन मतलब क्या है मैम? डिफ्लेशन का मतलब क्या है? लोगों के पास पैसा नहीं है, मंदी पड़ चुकी थी, लोगों के पास पैसा नहीं, तो आरबीआई कहती है लोगों को दो यार पैसा, लोगों को दो यार पैसा। अब वो वाली सिचुएशन देखो, अब क्या है, पहले 2 लाख का मार्जिन रख रही थी, अब सिर्फ 1 लाख का मार्जिन रख रही है, ताकि लोगों को 9 लाख का लोन दे रही है, ताकि मनी की सप्लाई मार्केट में देख रहे हो बढ़ जाए, लोगों के पास पैसा ज्यादा तो खरीदेंगे ज्यादा, खरीदेंगे ज्यादा, डिमांड ज्यादा, डिमांड ज्यादा, प्राइस ज्यादा, deflation problem control and stability in the economy. Clear है? चलिए देखो फास्ट है आई नो, बट एक क्विक रिवीजन है। चलो आगे देखो बेटा, एक टॉपिक था आपका, एक टॉपिक, एक रैशनिंग ऑफ क्रेडिट रह गया, कोई नहीं यहां लिख देते हैं हम, rationing of credit. Rationing of credit का मतलब क्या होता है? फिक्स कर देना क्रेडिट को, लोन की लिमिट को फिक्स कर देती है आरबीआई। एजुकेशन पे इतना लोन होगा, हाउस लोन इतना होगा, कार लोन इतना होगा, इस बिजनेस के लिए इतना लोन, एक्सपोर्ट के लिए इतना लोन, इंपोर्ट के लिए इतना लोन, हर एक चीज की लिमिट फिक्स कर देती है, यानी लोन की लिमिट को क्या कर देती है? फिक्स। राशनिंग का मतलब फिक्सेशन, क्रेडिट का मतलब लोन को फिक्स कर देती है। क्लियर है? अब क्या करा है, इन केस ऑफ inflation क्या करती है और इन केस ऑफ डिफ्लेशन क्या करती है। inflation मतलब क्या है? महंगाई है, महंगाई मतलब लोगों के पास ऑलरेडी पैसा ज्यादा है, तो इस लोन की लिमिट को क्या कर देगी? कम कर देगी। मान लो एजुकेशन पे 10 करोड़ का लोन मिल रहा था लोगों को, मैक्सिमम पूरे देश में 10 करोड़ तक का लोन दे पा रहे थे, अब इस लोन की लिमिट को क्या कर दिया? 8 करोड़ कर दिया। क्यों कर दिया? ताकि मनी की सप्लाई मार्केट में कम, लोगों की परचेजिंग पावर कम, परचेजिंग पावर कम, खरीदेंगे कम तो डिमांड कम, डिमांड कम, किसी चीज की डिमांड नहीं है, प्राइस कम, inflation problem control and stability. Same deflation में क्या है, लिमिट, लोगों के पास पैसा नहीं, मंदी पड़ चुकी है, तो वो क्या कर देगी, इस लिमिट को बढ़ा देगी, 10 करोड़ की जगह 12 करोड़ कर दिया। क्यों? ताकि लोगों के हाथ में पैसा ज्यादा, वो वाली सिचुएशन, लोगों के पास पैसा, मनी की सप्लाई ज्यादा, मनी की सप्लाई ज्यादा, परचेजिंग पावर ज्यादा, परचेजिंग पावर ज्यादा, यानी डिमांड ज्यादा, डिमांड ज्यादा, यानी प्राइस बढ़ जाएगा, और deflation problem control and stability. अब रुक जाओ यार, थैंक यू पे नहीं आते। अब मोरल सुएजन, मोरल सुएजन का मतलब क्या होता है, बड़े ध्यान सुनना। मोरल सुएजन आपका दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है आपका परसुएजन, एक है आपका प्रेशर। परसुएजन का मतलब होता है, देखो सीधी सी बात है, आरबीआई बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन बनाती है जो commercial bank को क्या करना पड़ता है बेटा, फॉलो करना पड़ता है, बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन, ठीक है। अब पहले तो वो बड़े प्यार से समझाती है, अगर commercial bank कोई भी रूल तोड़ देता है ना, तो वो पहले तो बड़े प्यार से समझाती है कि देख भाई रूल तोड़ा है, अच्छी बात नहीं है, सुधर जा, अगर दोबारा लिया तो स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे हम, लीगल एक्शन लेंगे, ठीक है। अब अगर फिर भी वो नहीं मानते, फिर भी commercial bank रूल रेगुलेशन तोड़ती है, रूल रेगुलेशन फॉलो नहीं करती, तो फिर उनको प्रेशराइज किया जाता है, लीगल नोटिस भेज देते हैं कि भाई दोबारा से गलती देखी गई है, सुधर जाओ, अदरवाइज दूसरी बार अगर आपको हमने पकड़ लिया ना ये गलती करते हो तो हम आपकी bank की ब्रांच बंद कर देंगे, ऐसी धमकी दी गई। पहले बड़े प्यार से समझाया, फिर उसके बाद उनको थोड़ा धमकाया कि अगर आपने फिर से रूल रेगुलेशन तोड़ा तो अगली बार हम आपकी bank की ब्रांच को क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे। अगर फिर भी प्रेशर करने के बाद भी वो नहीं मानती तो लास्ट में वो क्या लेती है, डायरेक्ट एक्शन लेती है और उस bank की ब्रांच को क्या कर देती है, खत्म कर देती है। ये है आपका मोरल सुएजन, दो वर्ड से मिलकर बना है, परसुएजन और प्रेशर। पहले प्यार समझाती है, फिर थोड़ा डांट के समझाती है, फिर भी नहीं लेती तो लीगल एक्शन ले लेती है। तो लो जी हो गया चैप्टर अब समाप्त, है ना। अब आ जाओ भाई थैंक यू पे, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आए। मुझे पता है थोड़ा फास्ट था, बट कोशिश यही थी फास्ट में आपको एक एक टॉपिक की क्या मिले, रिवीजन मिले, आपको अच्छे से समझ आ जाए।
तो बेटा बस ऐसे ही पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो और खुश रहो। Thank you.